परहद पर जाने वाले यहां पर मुखे स्रडग के किनारे एक गाउं ऐसा है जिसका नाम सलधार गाउं है जिस गाउं यहां पर अधिकांश परिवार भूट्या जनजाती से तालोक रखते हैं और 40 परिवारों का गाउं सलधार पिछले दिनों यहां पर हुई बरसात की लिए पानी का संकट बना हुआ है यहां के स्थानी ग्रामिनों को कहना है कि यहां पर पूरा घर बार खत्रे के जद में पहुंच चुका है और साथी साथ यहां पर पीने के पानी के भी कोई वैवस्था नहीं है लगातार लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा ह ग्रामिनों को कहना है कि यहां पर वे लोग गाउं से यहां पर दूर एक गंदे नाले का पानी पीने के लिए मजबूर हो रहे हैं और साथी कहा कि वे लोग यहां पर लंबे समय से गंदा पानी पीने के लिए मजबूर हैं और आज तक किसी ने भी आपर हमारे गाउं की दलने दोपर से शारद दस के आ गया है उसकी चाकर निकल गया है और पूरी जमीन दस गई एक खेत भी हमारे पार था बहुंत की बहुत प्रास के लिए रहे हैं जिसके हमारे हमारे तो रहने के लिए भी परिशानी हो गया है, हमारे मकान काभी भी जब दा सकती है